एक गांव में रेवा नाम की औरत अपने बेटे Shiva और अपने पति आदित्य के साथ रहा करती थी। आदित्य रेवा से बिल्कुल भी प्यार नहीं किया करता था और वो उस पर हर रोज अत्याचार किया करता था और उसे हर रोज मारता पीटता था। और एक दिन आदित्य एक लड़की के पास जाता है और वो उससे कहता है, तुम बहुत ज़्यादा सुंदर हो और तुम मुझसे शादी कर लो, मैं अपनी बीवी को अपने घर से बाहर निकाल दूंगा और तुम्हें अपनी बीवी बनाऊंगा। इतना कहता है। तभी वो लड़की कहती है, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? तभी आदित्य कहता है, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ, मैं तुम्हारे लिए अपने बीवी और बच्चे को अपने घर से बाहर भी निकाल सकता हूँ, मैं तुमसे उतना प्यार करता हूँ, इतना कह देता है। इसके बाद वो लड़की कहती है, ठीक है, मैं तुमसे शादी करूंगी, इतना कह देती है। इसके बाद आदित्य उस लड़की को अपने घर पे लेकर आता है और वो रेवा को और Shiva को उन दोनों को पीटता है और उन दोनों को अपने घर से बाहर निकाल देता है। इसके बाद रेवा बाहर आ जाती है और वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर देती है और कहती है, ए भगवान, अब हमारा क्या होगा, मेरे पति ने तो मुझे घर से बाहर निकाल दिया है और मेरे पास यहाँ पे कोई भी नहीं है जो मेरी मदद कर सके। इतना कहकर वो ज़ोर ज़ोर से रो रही होती है। तभी वहाँ पर एक गाय आ जाता है। उस गाय को देखकर रेवा सोचती है, क्यों ना मैं इस गाय का दूध निकाल के लोगों को बेचूं और उससे अपनी ज़िंदगी गुजारूं, और वैसे भी मुझे तो मेरे बेटे को पालना है और उसके लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, इतना कहती है। और रेवा उस गाय को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है।